अंतर्यामी संदेश टीम नोएडा द्वारा गत कई वर्षों से आध्यात्मिक, धार्मिक और समाज सेवा के कई कार्य किए जा रहे हैं, लेकिन अचानक नोएडा के एक सांस्कारिक ब्राह्मण व्यक्ति प्रवीन शर्मा के जीवन में घटी एक अद्भुत घटना से आए उसके जीवन में बदलाव के साथ साथ संसार में गत तीन वर्षों से मानव जाति पर आए संकट और बदलाव के बारे में संपूर्ण जानकारी जनता को बताने के लिए प्रचार करना प्रारंभ किया। प्रवीन शर्मा ने ही अंतर्यामी संदेश टीम का गठन किया था। उत्तर प्रदेश के संभल परिक्षेत्र के साधारण परिवार में जन्मे सारस्वत ब्राह्मण प्रवीन शर्मा अपनी पत्नी, तीन बच्चों के साथ नोएडा में रहते हैं। प्रवीन शर्मा ने अपने जीवन में आए अचानक बदलाव के बारे में बताया कि मेरे साथ छह अक्टूबर दो हज़ार सोलह को पूरे होशो-हवास में रात को लगभग साढ़े दस बजे चालीस पचास सेकंड के एक ऐसी घटना घटी जिसके बाद मैं बहुत आश्चर्यचकित हुआ, जिससे घटना ने मुझे हिला दिया। बाल्यकाल से ही पूजा पाठ और शुद्ध वैष्णव ब्राह्मण होने के बाद भी मुझे उस घटना को समझने के लिए पाक कुरान खरीद कर लानी पड़ी और पाक कुरान पढ़ने के बाद मुझे यह समझ आया कि अब मुझे बाइबल, यहूदी धर्म ग्रंथ, ज़बूर, इंजील, वेद, गीता आदि सब पढ़ने पड़ेंगे। लेकिन लौट लौट कर उक्त घटना से जुड़ी हर बात कुरान में विस्तार से लिखी मिली और कुरान के अध्ययन, ट्रेनिंग और निर्देशानुसार मैंने उस घटना की खबर, संदेश हर जगह फैलाना शुरू कर दिया। उन्होंने बताया कि सबसे पहले मैंने एक जनवरी दो हज़ार सत्रह को नासा को एक पत्र लिखा, जिसमें मैंने उन्हें बताया कि बाइबल में लिखी घटना संभल परिक्षेत्र के एक ब्राह्मण से संबंधित है और वो नोएडा में रहता है। नासा की ओर से उन्हें जवाब लगभग अट्ठासी दिन के बाद अट्ठाईस मार्च दो हज़ार सत्रह को मिला और क्या कुछ कहा मीडिया के सामने, आइए सुनते हैं इस रिपोर्ट में।
देना चाह रहा हूं कि मेरी ये जो बातें हैं, जो जो घटना मेरे साथ घटी और जो वर्ल्ड के अंदर सब कुछ हो रहा है, और मैं पहले बता रहा हूं ये सब हो रहा है, और जो मैं दावे से कह रहा हूं कि आठ अरब में से कुल छह लाख लोग बचेंगे, वरना ये कुछ बातें हैं as per Quran, as per Gita, as per Bible, इनके ऊपर संसार ध्यान दे और धर्म की ये जो लड़ाई है ये एक रात में ख़त्म हो जाए, इस्लाम की गफलत ख़त्म हो जाए, दुनिया की माँ बहन लाल के बच्चों के सुहाग ना उजड़ें और एक नए धरती पे नई दिशा और पूरी धरती, सारी की धरती, सारी धरती की धरती कुरान कहती है कि फरिश्तों में बदल जाएगी। सरकार इसके ऊपर काम करे, इसके ऊपर ध्यान दे और वर्ल्ड वाइड इसको ऊपर ले।